दोस्तों यदि आपके YouTube channel पर 1000 सब्सक्राइबर हुए काफ़ी दिन हो चुके हैं, यानी दोस्तों आपके YouTube channel पर 1000 सब्सक्राइबर हुए 6 से 7 दिन हो चुके हैं, लेकिन दोस्तों अभी तक YouTube की तरफ से आपके YouTube channel पर इस तरह से community tab वाले ऑप्शन को इनेबल नहीं किया गया है। तो दोस्तों बने रहिए मेरे साथ इस Video के अंत तक, क्योंकि आज की इस Video में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने YouTube channel पर जल्द से जल्द कैसे इस community tab वाले ऑप्शन को इनेबल करवा सकते हैं YouTube की तरफ से। Namskar dosto, main mandeep sharma आपका टेक में स्वागत करता हूं। तो दोस्तों अपने YouTube channel पर जल्द से जल्द इस community tab वाले ऑप्शन को इनेबल करवाने के लिए आपको क्या-क्या करना है यह जानने के लिए आपको चलना होगा मेरे मोबाइल की स्क्रीन पर। दोस्तों मोबाइल की स्क्रीन पर जाने से पहले मैं हमेशा की तरह आपसे एक बात जरूर कहना चाहूँगा, यदि आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को नीचे लाल वाले सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन दबाकर ऑल पर भी क्लिक कर दें, ताकि जब भी इस चैनल पर मेरी कोई नई Video अपलोड हो तो उस Video की नोटिफिकेशन पहुंचे सबसे पहले आपके पास। तो चलिए दोस्तों ज्यादा देर ना करते हुए चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर। तो दोस्तों यदि आपके YouTube channel पर 1000 सब्सक्राइबर हुए काफ़ी दिन हो चुके हैं, लेकिन अभी तक YouTube की तरफ से आपके YouTube channel पर community tab वाले ऑप्शन को इनेबल नहीं किया गया है, तो दोस्तों आपको क्या करना है अपने YouTube channel पर community tab के ऑप्शन को इनेबल करवाने के लिए आपको दोस्तों YouTube को फीडबैक सेंड करना है। दोस्तों फीडबैक सेंड करने के बाद आपको एक और काम करना है, वो मैं इसके बाद आपको बताने वाला हूं। तो दोस्तों फिलहाल हम यहां पर देख लेते हैं कि कैसे हमें YouTube को फीडबैक सेंड करना है। तो दोस्तों फीडबैक सेंड करने के लिए आपको आ जाना है अपने YouTube के ऐप पर। YouTube के ऐप पर आने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर क्लिक करना है। दोस्तों यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपने क्या करना है, आपने your channel के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। दोस्तों इस पर क्लिक करने के बाद ये देखिए यहाँ पर थ्री डॉट का ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा होगा, आपको दोस्तों इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों सबसे पहले आपको ऊपर शेयर के ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको दोस्तों यहाँ पर इस कॉपी लिंक के ऑप्शन पर क्लिक करके अपने YouTube channel के लिंक को कॉपी कर लेना है। दोस्तों लिंक को कॉपी करने के बाद आपने क्या करना है, आपने फिर से यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक करना है। दोस्तों थ्री डॉट पर क्लिक करने के बाद आपको सबसे नीचे हेल्प एंड फीडबैक का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको दोस्तों इस पर क्लिक कर देना है। दोस्तों यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपके सामने एक नया पेज खुलकर आएगा, जिसमें दोस्तों आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा, ये देखिए यहाँ पर सेंड फीडबैक। तो दोस्तों आपको इस पर क्लिक कर देना है। दोस्तों यहाँ पर क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर आपको क्या लिखना है, यहाँ पर आपको क्या लिखना है वह मैंने दोस्तों Video के डिस्क्रिप्शन में आपको दिया हुआ है, आप Video के डिस्क्रिप्शन में जाकर उसे कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों आपको क्या-क्या करना है उसमें, यानी जो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिखा हुआ है उसमें आपको क्या-क्या चेंज करना है वो मैं आपको बता देता हूँ।
तो दोस्तों सबसे पहले मैं उसे पेस्ट कर देता हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, मैंने इसे यहाँ पर पेस्ट कर दिया है। आप भी इसी तरह से Video के डिस्क्रिप्शन में जाकर इसे कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट कर सकते हैं। बट दोस्तों आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर ये देखिए, यहाँ पर अपने YouTube channel का लिंक चेंज करना है, ये देखिए, और यहाँ पर नाम चेंज करना है और यहाँ पर अपना नाम लिखना है। तो दोस्तों आपको ये चेंज यहाँ पर करना है। और दोस्तों एक बात और, आपको ऊपर अपनी जीमेल आईडी देख लेनी है कि वही जीमेल आईडी यहाँ पर लिखी हुई है क्या, जिस जीमेल आईडी से आपने अपना YouTube channel बनाया हुआ है। तो दोस्तों आप इसको भी ज़रूर देख लें। यदि यहाँ पर वह जीमेल आईडी नहीं आती है तो आप इसे चेंज कर सकते हैं यहाँ पर क्लिक करके। तो दोस्तों ये सब करने के बाद, यहाँ पर ये सब लिखने के बाद दोस्तों आपने जो है इस पूरे पैराग्राफ को एक बार और कॉपी कर लेना है पूरा सेलेक्ट करके, क्योंकि दोस्तों आगे एक और काम करना है वो मैं आपको आगे बताऊंगा। तो दोस्तों इसे कॉपी करने के बाद अब आपको क्या करना है, आपको सिंपली यहाँ पर ये देखिए, यहाँ पर सेंड फीडबैक का ऑप्शन आपको मिल जाएगा, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। तो दोस्तों जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके ये जो फीडबैक है ये यूट्यूब टीम के पास सेंड हो जाएगा। तो दोस्तों अब ये सेंड करने के बाद आपको आगे क्या करना है, आगे दोस्तों आपको आ जाना है अपने ट्विटर अकाउंट पर। यदि आपने ट्विटर अकाउंट बनाया हुआ है तो, यदि आपने नहीं बनाया हुआ है तो दोस्तों आप अपना ट्विटर अकाउंट बना लें। दोस्तों ट्विटर पर आने के बाद आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर यूट्यूब की टीम को ट्वीट करना है, जो जो अभी आपने यहाँ पर फीडबैक सेंड किया है उसी को आपने यहाँ पर ट्विटर पर सेंड करना है यूट्यूब की टीम को। उसके लिए दोस्तों आपको यहाँ पर ट्विटर में आने के बाद सर्च के ऑप्शन पर क्लिक करना है। सर्च पर क्लिक करने के बाद दोस्तों ऊपर यहाँ पर आपको सर्च करना है यूट्यूब। तो दोस्तों जैसे ही आप यूट्यूब यहाँ पर सर्च करेंगे तो सबसे वाला जो यहाँ पर यूट्यूब का अकाउंट आएगा, आपने इसे ओपन कर लेना है। दोस्तों इसे ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर फॉलो का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पर मैंने फॉलो पहले ही किया हुआ है, तो दोस्तों आपको यहाँ पर फॉलो का ऑप्शन मिलेगा, उस पर क्लिक करके आप पहले इसे फॉलो कर लें। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, आपको नीचे ये देखिए प्लस का ऑप्शन मिल जाता है, आपको इस पर क्लिक करना है। दोस्तों प्लस के निशान पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको उस चीज़ को पेस्ट कर देना है जो आपने अभी यूट्यूब के ऐप पर जाकर फीडबैक दिया है। यानी दोस्तों आपको इसी पैराग्राफ को यहाँ पर पेस्ट कर देना है। दोस्तों यहाँ पर पेस्ट करने के बाद आपको ऊपर ट्वीट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। ये देखिए दोस्तों, जैसे ही आप ट्वीट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो ये जो है ये यूट्यूब की टीम को ट्वीट हो जाएगा।
दोस्तों ये दोनों काम करने के बाद आपके YouTube channel पर 24 घंटे में community tab का ऑप्शन आ जाएगा। दोस्तों 24 घंटे में नहीं आता है तो आप 6 से 7 दिन इंतजार करें और उसके बाद भी नहीं आता है तो दोस्तों आप फिर से यही काम करें, आपके YouTube channel पर community tab का ऑप्शन जल्द से जल्द इनेबल कर दिया जाएगा YouTube की तरफ से, यदि आप ऐसे करेंगे तो। और दोस्तों नहीं करते हैं तो आपके YouTube channel पर काफ़ी दिनों तक community tab का ऑप्शन नहीं आएगा। तो दोस्तों यदि आपके YouTube channel पर 1000 सब्सक्राइबर हुए काफ़ी दिन हो चुके हैं और आपके YouTube channel पर community tab का ऑप्शन इनेबल नहीं किया गया है YouTube की तरफ से, तो दोस्तों आप इस तरह से अपने YouTube channel पर community tab के ऑप्शन को इनेबल करवा सकते हैं जल्द से जल्द। तो दोस्तों यह Video यहीं पर समाप्त होती है। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको यह Video पसंद आई होगी। दोस्तों Video पसंद आई हो तो Video को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं कि आपको यह Video कैसी लगी। और दोस्तों यदि आप YouTube से रिलेटेड मेरी और भी Video देखना चाहते हैं तो इस चैनल को नीचे लाल वाले सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब जरूर कर दें। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली Video में, तब तक के लिए धन्यवाद।